Am I visible to all of you students? अगर आ रही है तो प्लीज मुझे कोई comment section में बता देगा कि yes sir you are live so that we can start an awesome quiz for the day Students हमेशा की तरह आज भी बहुत ही बहतरीन questions आपके लिए लेके आपाया हूं and yes sir now I can see that we are बिलकुल live we are बिलकुल live hello sir hello Avinanda Neeraj Raathor okay सुभं क्रिपाथी इसानी जासू, सायद नावे, निले, सुभाम, रिसिका, आलो, ट्रिप्ती, प्रेमी, पुर्णीमा okay हाई हाई जैसा कि मैं रोज बोलता हूं यार थोड़ा सा 5 मिनेट कम से कम बरदास कर लिया करो यार 5 मिनेट लेट हो ही जाता है okay, actually just इस क्लास से पहले मेरे प्लस पे भी क्लासेस रहते हैं just मैं प्लस पे क्लासेस को खतम करता हूं और इमिडियेट बोर केर यूट्यूब पे आता हूं ताकि आप लोगों के लिए क्लास को स्टार्ट कर पाऊं तो स्टुड़ेंट थोड़ी से प्रॉब्लम हो जाती है चलिए कोई बात नहीं और आप लोग यार बहुत अच्छे हो कि आप लोग थोड़ा सा मेरा वेट भी करते हो come on, come on स्टुड़ेंट, you should wait 33 people are watching us live and student topic है, उसका आज का topic है heridity and variation तो student कल हम लोगों ने molecular genetics के topic को खतम किया था तो अब लगभग आप देखो कि class 12 का लगभग जितने chapters थे उसे हमने पूरी तरह से complete कर लिया है और ये लगभग इस मन्त का end भी है अगले मन्त का मैंने target रखा है कि पूरा का पूरा class 11 chapter number 1 से लेके बिलकुल last chapter तक मतलब कि living world से लेके nervous system या endocrine system जो last chapter है वहाँ तक मैं हर रोज एक एक quiz लेके आऊंगा and we will be completing all the chapters in the next month बहुत मज़ा आने वाला है तो चलिए students अब सारे लोग आ गए हो अब सारे लोग लगभग आ गए हो सर सर पोल सिस्टम अनकेडमी का काफी अच्छा है yes yes for sure sir आप 5 मिनट पहले आ गए नहीं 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 पांच मिनट पहले नहीं 8.50 में है ओके सर अब बहुत सारे लोग है मैंने बात किया था ओके ओके चलिए अब इसमें human microbes नहीं हुआ है मेरे ख्याल से एक quiz मैंने लिया था अगर नहीं लिया था तो ले लेंगे कोई बात नहीं है तो उस पे भी हम लोग ले लेंगे चलिए राहुल सोनार्थी ओके सरीफ अनसारी राधिका अंजली अभी नंदन microbes ओके ठीक है microbes का अगा इन बाकी है तो वो भी हम लोग कवर करेंगे ठीक है Chris अब जितने भी लोग है यार अब हम लोग चलते हैं पहले question की तरप पहले सब को एक बार comment section में बोल दे ready है sir ready हो come on come on tell me सारे के सारे लोग अगर आप लोग ready हो तो please एक बार बता दीजिए की yes sir we are ready come on आग लगने वाला है आग लगने वाला है sir now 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 I am just waiting for your comments yes ready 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 okay चलिए सारे लोगों का comment आगया है की yes sir we are ready 41 people now जल्दी जल्दी number को बढ़ाओ जल्दी जल्दी like button दबाओ और यह रहा पहला question on the screen या देखिए आज आप pen और copy के साथ बैठिए क्योंकि questions को solve करना पड़ेगा genetics में बहुत सारे questions numerical based होते हैं ओके चलिए यहां रहा आपका पहला question on the screen ओके so here is the first question आग लगा दीजिए यार आग लगा दीजिए which of the following do not relate which of the following do not relate correctly to the given ratio of 1 is to 2 is to 1 in the F2 generation come on I am waiting for your answers I am waiting for your answers अब कोई सोच रहा होगा या पहली question sir ऐसा ऐसा कहां से बना के लाते हैं चलिए चलिए पहला question आपके लिए which of the following do not relate correctly to the given ratio 1 is to 2 is to 1 in the F2 generation आप लोग के लिए में हमेसा special 10 questions मैं खुद से फ्रेम करता हूँ कि भाई आपको एक अच्छा question मिले चलिए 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 come on come on students nice to see nice to see so many people giving us the correct answer तो चलिए तो student phenotypic ratio for incomplete dominance द्यान दीजिए student यह जो तुम्हारा incomplete dominance होता है यह जो तुम्हारा incomplete dominance होता है और जो तुम्हारा co-dominance होता है इन दोनों का must वाला feature क्या है बताओ तो इन दोनों का must वाला feature क्या है कि F2 generation में इनका genotypic ratio is always equal to phenotypic ratio इनका genotypic ratio is always equal to phenotypic ratio and this ratio is 1 is to 2 is to 1 तब तो यार पहला वाला का तो 1 is to 2 is to 1 होगा ही दूसरे वारे का भी 1 is to 2 is to 1 तो होगा ही अब आईए monohybrid cross monohybrid cross में genotypic ratio होता है 1 is to 2 is to 1 बट phenotypic ratio होता है 3 is to 1 तो answer is going to be third number तो student इस question का answer है third number और बहुत सारे लोगों ने इसका सही answer दिया है बहुत सारे लोगों ने इसका सही answer दिया है थोड़ा साथ कुछ लोगों का नाम लेते हैं हो जिनका नाम छुड़ जाए खराब लग रहा है तो खराब ना लगाए मेरे को बताए मैं आपका भी नाम लूँगा तो चलिए students यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले इसका सही answer मेरे ख्याल से beauty misra ने दिया था great इसानी जासू then प्रेमी पुर्णिमा okay great then निसा कुमारी then we have the नक्षत्र रतन निसान सिंग अभै राज सुबं त्रिपाथी आलोक राज काजल गुपता okay अभी नंदन और भी लोगों का नाम लेंगे in the next question चलिए चलिए students ये रहा next question on the screen आप सभी के लिए आप लगाईए okay sir ये क्या question है अरे यार ऐसे ऐसे question क्यों लाते हो sir थोड़ा easy लाया करो अरे बहुत easy है थोड़ा देखो तो यार बहुत easy है come on students come on बहुत easy question है read the following statement and choose the correct option चलिए come on I am waiting for you hi Sraddhaja no one is late join it from here जहां से start करोगे यार वही से आग लगने वाली है चलिए come on give me the answer सारे लोग तो यार पढ़े जा रहे हो पढ़े जा रहे हो answer करी नी रहे हो so students यहां पे I am just waiting for your answers 45 people are watching us live but the answers 45 तो नहीं आ रहे है चलिए क्या बोलता है males generally function as the carriers of the sex linked disorders अरे या sex linked disorder क्या होते है sex linked का मतलब ही होता है कोई भी character जो की sex chromosome पे बैठा हो अब यार अगर तुम x पे बैठो तो भी अपने आपको so करोगे तुम y पे बैठो तो भी अपने आपको so करोगे तो जब आप हमेशा express करोगे क्योंकि तुम्हारा तो बगल में कोई ऐसा gene नहीं होगा जो कि तुमको suppress करेगा तो इस कारण से male long कभी भी carrier नहीं होता है for sex linked disorder autosomal के लिए हो सकता है अगर कोई character autosomal recessive है तो उसमें male भी carrier हो सकता है बट sex link के लिए male कभी भी carrier नहीं हो सकता है तो भाई भूल जाओ this is the wrong statement female long carrier होती है the mother pass the ally of the sex linked trait to daughter only किसने बोल दिया या जो mother है mother तो x sex है तो वो अपना x किसी को भी दे सकती है वो चाहे तो अपने बेटे को दे सकती है वो चाहे तो अपने बेटी को दे सकती है she can supply the x chromosome to anyone तो student ये statement भी गलत है तो answer will be for both a and b are incorrect चलिए students देख लेते है कितने लोगों ने इसका बिल्कुल सही जवाब दिया तो बहुत लोगों ने अपने answer को change किया है very good message retracted जब भी मैं देखता हूँ समझ जाता हूँ मैं समझ जाता हूँ कोई बात ने कोई बात ने student तो यहाँ पर मेरे ख्याल से सबसे पहले इसका सही answer इसानी जासू ने दिया था very good इसानी जासू प्रेमी पुर्णिमा ने भी दिया very good विकास कुमार, निसा कुमारी, सुभम त्रिपाठी अभैराज, राम रबन का गलत है कुमार, दीपक, साहू, प्यूस, सिंग अभिनंदन, काजल गुपता, सालिनी कुमारी, बर्खा सिर्वास्त, प्रतीबा कुमारी और भी लोगों का नाम लेंगे next question में चलिए students, it's awesome 48, now it's 51 people okay, nice तो कम से कम half century तो हो गई come on students, ये रहा next question on the screen अरे sir, फिर से ऐसा question a male grasshopper के बारे में बताना है कि कौन सा statement यहाँ पे सही है about the male grasshopper knit वालों का ये बहुत ही favorite question है, male grasshopper यहाँ दखिए, तो जल्दी से जल्दी से comment section को भर दीजिए, अपने सही answers से I know, you people must be reading the question, okay, nice nice to see, please, come on, come on I want your good answers students, आप लोग बहुत intelligent हो, मुझे पता है, आप लोग बहुत चा करने वाले हो, come on but still, I am waiting for your answers I am waiting for your answers मैं पहले बता दे रहा हूं कि बहुत सारे लोग गलत answer दे रहे हैं, तो please अपने answer को ठिक किजिए बहुत सारे लोगों ने गलत answer दिया है अब male grasshopper सबसे पहले तुम मेरे को बताओ कि जो male grasshopper होता है उसका karyotype कैसा होता है? तो इसका karyotype जो grasshopper होते हैं उनका karyotype is your xx या फिर xo तो ये जो xo है ये जो तुम्हारा xo है ये है male grasshopper और जो ये xx है ये है female grasshopper तो एक बार तुम जानगे कि female कौन है और male कौन है तो अगर पहला line बोलता है has the same number of chromosome तो कैसे same number है यार? male के पास एक chromosome कम है ओ का मतलब क्या होता है? under मतलब chromosome is missing तो मतलब male cannot have the same chromosome male must be having one chromosome less than the female तो ये गलत है produces a single type of gamut क्यों single type of gamut बनाएगा? इसका एक gamut a plus x बन सकता है तो दूसरा gamut a plus o बन सकता है तो student ये भी गलत है produces two type of gamut which differ in the chromosome number बिल्कुल सही इसके पास एक chromosome जादा है इसके पास एक chromosome कम है this is the correct statement is homogametic? no sir two types का gamut बना रहा है this is heterogametic ये भी गलत है तो answer होगा इसका तीन number third number is going to be the answer for this question हमेशा यार देखो अच्छे questions लेके आता हूँ ताकि आपके concepts असे से चेक हो पाए अब मैं थोड़ा देख लूँ कि कितने लोगों ने सही answer दिया था थोड़ा भी अच्छा question लाता हूँ यार आप लोग गलत कर देते हो मजा नहीं आता है okay कोई बात नहीं कोई बात नहीं फिर भी देखते हैं सबसे पहले इसका सही answer दिया था सार्दा जहाने very good सार्दा जहा then इसके बाद इसका सही answer सायद ही किसी ने दिया है सायद ही किसी ने दिया है foizul ameen then samir samar अब इतने लेट के बाद तो देखे कोई फाइदा नहीं ना तो इसका answer है three हाँ बिलकुल अब है ने बिलकुल सही कहा कि वही इतने लोग देख रहे हो but number of likes are so less एक बार like बटन दबाओ तभी जाके चौथा number question आएगा come on come on यार एक बार like बटन दबादो ताकि सर के अंदर भी थोड़ा energy आजाए सर के अंदर भी थोड़ा energy आजाए come on come on press the like buttons okay hi manis trivedi okay कुमार दीपक साहू sir सीखने को मिला very good you should learn you should learn अब यहाँ पर okay okay liked already okay okay very good और यह रहा तुम्हारा next question on the screen like दबाने में कंजूसी नहीं करना है बिल्कुल कंजूसी नहीं यह रहा next question अब चलिए अब चलिए student आग लगा दीजिए a color blind female is produced by which of the following crosses मजा आएगा blind तो कुछ तो करो यार कैसे करके color blind female को produce करेंगे I am waiting for your answers I am waiting for your answers okay come on अभी तक अभी तक हाँ बिल्कुल सही का आप हो जुनने जो भी like नहीं करेगा पाप लगेगा यार बहुत पाप लगेगा okay very good very good nice to see तो इस बार सारे लोग इंदम सही answer दे रहे एंदम जखास इंदम थड़ा के सभी लोग तम सही answer डाल रहे है जहां easy question आता है आप लोग सारे लोग सही कर देते हो बहुत मजा आता है knit में actually easy question ही आते है अगर आप ऐसा भी कर पाएंगे तो भी आप knit में बहुत अच्छा करने वाले है तो be confident you people are going to rock you people are going to rock students do remember कि वह color blind female कौन होगी एक ऐसी female जिसके की दोनों ही x पे small c बैठा होना चाहिए क्योंकि color blindness कैसा character है तो this is always a this is always a x-linked recessive character याद रखिए this is a x-linked recessive character तो कोई भी recessive character अपने आपको केवल और केवल homo-jagous condition में ही express करेगा तो सारे लोगों ने इसका answer दिया है third number थोड़ा देख लेते हैं अगर एक carrier female है तो carrier female कैसी होगी x x c और एक color blind male कैसा होगा तो color blind male is going to be x y और यहाँ पर एक small c अब अगर इसको cross करेंगे तो अगर यह x c और यह x c साथ में आ जाए तो we can get this and that is going to be a color blind female तो अब्यस है third number will be the answer for this question यहाँ देखिए color blind females बहुत कम होती है because this is a very very tough thing to get two small c's in the same female but color blindness is very common in the males males में यह ज़्यादा common है as compared to the females क्योंकि male के पास अगर एक भी x आ गया तो male is going to be the color blind okay thank god we are not color blind okay that's a great one अब student हम लोग आगे बढ़ते हैं अब student हम लोग आगे बढ़ते सार मेरे question read करने से पहले ही सब answer कर देते हैं इसका मतलब है कि they are more intelligent कोई बात दी फिर भी हम लोग यहाँ देख लेते हैं कि सबसे पहले इस question का answer किन लोगों ने दिया था इसानी जासू हमेशा की तरह she is very intelligent then we have Dhanisa कुमारी then we have Chris Premi Purnima is also getting intelligent nowadays Beauty Misra is also very intelligent Richa Kumari यहाँ पे यार आप लोग जितने भी होना यार बहुत intelligent लोग हो that's a great performance चलिये student यह रहा next question on the screen चलिये चलिये students चलिये students what would be the frequency of ओके पहली बार समझ आया question से your questions are just awesome obvious है मैं बताया ना कि 10 questions को बनाने में मैं आधा घंडा कम से कम लेता हूं आप लोगों के लिए ऐसा मस सोचिए कि कोई भी 10 questions लेके आ जाता हूं मैं उन्हें select करता हूं उन्हें modify करता हूं और तब जाके आपके पास लेके आता हूं चली है students अब इस question का answer बता दो what would be the frequency of capital A small A, capital B small B, capital C capital C individuals from across between this from across between this I am just waiting I am just waiting विसाल कुमार सर भोट किसको कर रहे है voting important है अरे वावा रे विसाल कुमार my vote is confidential आपको पता होना चाहिए और वो भी आप social video में पूछ रहे हो अभी मैं बता दूँगा कल को मुझे जेल हो जाएगी तो परसो से यहां class कौन लेगा नहीं नहीं मैं यसी गलती नहीं कर सकता my vote is always confidential ओके चलिए आप देखिए student इस question में क्या होने वाला है जब भी आप इसे cross कर रहे हैं capital A, small A capital B, small B, capital C, small C और इसे आपको cross करना है इसी के साथ और उस्ता है कि कितने individuals इस type के होंगे capital A, small A, capital B, small B, capital C, capital C तो मैं आपको हमेशा ये question कैसे बताता हूँ कि आप क्या करो इस tri hybrid cross को तीन mono hybrid cross में break कर दो तो आप पहले इसको इसके साथ cross करो जब तुम इसको इसके साथ cross करोगे तो यार ये capital A, small A आने के chances कितने होंगे this is going to be 2 by 4 एक बार करके देखना मालूम चल जाएगा फिर जब तुम इसको इसके साथ cross करोगे तो capital B, small B आने के chances कितने होंगे ये भी होगा 2 by 4 ये भी होगा 2 by 4 और जब तुम इसको इसके साथ cross करोगे तो capital C, capital C आने के chances कितने होंगे यहाँ capital C, small C नहीं बोला है Capital C, Capital C, यही तो मैंने twist दिया था यहाँ पे, तो student यह कितना होगा, 1 by 4, अब सब को multiply कर दो या, तो this is going to be 1 by 2, this is going to be 1 by 2, and the answer is going to be 4 into 2, 8 into 2, 16, that is 1 by 16, the answer for this question will be 1 by 16, that is the 4 number, Oh God, what is going to happen to this question, तोड़ा देख ले, कितने लोगों ने सही answer दिया था, सारे का गलत, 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 पुरा भरा हुआ है, इतने लोगों ने गलत answer दिया है, बट मज़ा आ गया, निशा कुमारी ने सबसे पहले सही answer दिया, देन सुबंत्री पाठी ने सही answer दिया, उसके बाद, उ खोजने से भी नहीं मिल रहा है, कोई बात नहीं, होप आप लोगों ने सीखा, कि कैसे बनाते, सब लोग हर बराते बहुत हो यार, question को देखते नहीं हो, मुझे पता है, सारे लोग MTG का ये question है, MTG में इसी तरह का question दिया हूँ है, उसका answer 1 by 8 है, रट के आ जाते हो, अरे य now student यहाँ पे but in question कहा question यार office spring देखो इसका पूछा है इसका पूछा है ये देखो ये देखो ये तो parent ये है तो parent में तो मैंने भी capital C small C ही लिया है but question में office spring के बारे में पूछा है ना ओके चलिए अब ये रहा next question अब ये रहा next question on the screen चलो अब ये easy question आ गया अब ये एक easy question आ गया बिल्कुल आग लगा दो जल्दी से जल्दी से आग लगा दो इसमें गलती का कोई गुंजाईस नहीं है which of the following events fail to take place during phenyl ketonuria यहाँ पे गलती नहीं कर सकते हैं यहाँ पे गलती नहीं कर सकते हैं sir ऐसे questions का telegram तुम लोग telegram join क्यों नहीं कर रहे हो पहले तो यार वहाँ number बढ़ाओ तब तो share करना सुरू करे आप घवराओ मत आप लोगों के लिए website नया बना रहा हूँ website पे आपको free में test मिलेगा free में आपको website पे test देने वाला हूँ website is getting ready बहुत जल्दी बहुत जल्दी ओके ओके students I am the first one to answer now ओके पहले देख लो यार पहले answer तुम्हारा सही है की नहीं इसमें क्या होता है नौर्मली हमारा जो phenyle alanine है यह convert हो जाता है टाइरोसरीड में और convert करने के अ क्वोनसा enzyme चाहिए फेनायल एलानीन हाइडरोकसीलेड फेनायल एलानीन हाइडरोकसीलेड इस इस दा एंजाइम धाट रिक्वायर लेकिन फैनाइल किटोनियूरिया में यहीसी एंजाइम का डेफिसींसी हो जाता है फैनाइल एलनीन हैट्रॉक्सीलेज याद रखिए student कि जब तुम फैनाइल किटोनियूरिया पढ़ते हो और exam में question पूछता है कि किस एंजाइम के ड लेटर को देख लीजिए फेनाइल एलनीन हाइड्रोक्सिलेस वही एंसर है इस question का तो student यहाँ पे यह क्या होता है the conversion of फेनाइल एलनीन to tyrosine यह event यहाँ पे नहीं हो पाता है answer will be 4 चलिए student थोड़ा सा देख ले कितने लोगों ने इसका सही answer दिया था तो यार इस बार तो बहुत सारे लोगों ने सही दिया मजा आ गिया बिलकुल मजा आ गिया इसानी जासू ओहो तो intelligent girl then we have रोशनी बारनवाल then we have Chris then we have शिव नंदन भाई MBBS बाबारी ओके शूती प्रिया, ब्यूटी मिस्रा, निसान्त, क्रेश, प्रनेचंद्रा, काजल गुपता, अभैराज, अभै, जैचंद्रा, विस्नु, कृति, उपाध्याय, सालिनी ओके वेरी गुड और भी लोगों का नाम लेंगे in the next question यस सर नाइस ट्रिक, that's why I always attend the class अरे यार, ट्रिक्स की तो कोई कमी ही नहीं है, बट सारे ट्रिक्स अब यूटूब पे थोड़ा बताना थोड़ा अच्छा नहीं लगता है problem क्या होता है मुझे आप से problem नहीं होती है मुझे problem हो जाती है दूसरे teacher से वो लोग copy कर लेते हैं तो फिर मेरा थोड़ा सा loss हो जाता है कोई बात नहीं कोई बात नहीं student अब ये रहा next question अब ये रहा next question on the screen चलिए अब ये बताईए students what would be the sum of the phenotype sir आपने animal kingdom पढ़ाना दिया क्या अभी पढ़ाएंगे सिवाने, सिंग, राजपुत अभी ये plus पे start होगा animal kingdom सारा जखकास आपको tricks बताएंगे पूरा animal kingdom याद करा देंगे एकदम मस्त tricks के साथ what would be the sum of the phenotypes and the genotypes obtained from a tri-hybrid cross okay, okay, जल्दी से बताईए जल्दी से बताईए तो ये बहुत ही easy question है ये बहुत ही easy question है देखिए मैंने आपको पहले भी सिखाया है कि जब भी तुमको total number of phenotype निकालना है total number of phenotype निकालना है तो उसके लिए formula होता है 2 to the power n और n का मतलब होता है कि कितना hybrid है तो आप देखिए ये tri hybrid है तो 2 का power 3 होगा that is going to be 8 और number of genotype निकालना है तो बिल्कुल tension मतलीजिए इसको 3 का power n कीजिए and this is going to be 3 का power 3 तो that is going to be 27 दोनों को जोड दीजिए question क्या पुछा है sum of तो 27 plus 8 मेरे ख्याल से ये 35 होता है और अगर ये 35 होता है तो answer होगा एक number चलिए अब थोड़ा सा देख ले कितने लोगों ने इसका सही answer दिया है कितने लोगों ने इसका सही answer दिया है अरे यार इसमें भी इतनी गलतिया क्या कर रहे हो यार तुम लोग कहा पढ़ रहे हो कहां पढ़ रहे हो यार फालतु में टाइम बरबात कर रहे हो इदर उदर जल्दी से plus के classes join करो यार इतना मस्त बताऊंगा सारे questions वो सही करने वाले हो ये सब question भी गलती कर रहे हो so sad so sad students नहीं मजा आ रहा है अभी नंदन ने विलकूल सही बताया क्योंकि अभी नंदन प्लस का student है very good beauty मिस्रा ने भी सही बताया मेरे ख्याल से she is offline student of mine मेरे ख्याल से then तो यार बहुत सारे लोगों का गलत है गलत है गलत है निसान सिंग ने भी सही बताया very good निसान सिंग अलसो, ओके, आलोक राज ने सही बताया, ओके, गुड, गुड, बहुत लोगों ने गलत बताया, तो अब नाम कैसे ले, किन का कित का नाम ले, ओके, कोई बता नहीं, सर, जो जुआइन प्लस नहीं किया, उसके लिए, हाँ, हाँ, मैंने तो बताया ना, अभी के अभी मैंने तुम्हें ट्रिक बताया, अभी के, अभी मैंने तुम्हें ट्रिक बताया, अब होता क्या ने, प्लस में हर रोज, मैं तीन-तीन घंटे क्लास लेता हूँ, अब तुम बोलोगे, कि सा, तीन घंटा वाला, सब कुछ आप आधे घंटे में बता दो, तो कैसे पॉ आप अब उलओ के सार मेरे पास पैसे नहीं है अरे आब या तीन मन्थ के सब्सक्रिप्जन के लिए पैसे नहीं है यह जूट बन बोलन आप लोग कya काना काहां पे कैसे कैसे ko치는 में जाके का स्वबल को लाग देखें और आपको कैसे कैसे टीचर मिलने वाले हैं बाइलोजी तो मैं पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा अरे यार डीसी पांडे सर पढ़ा देंगे फिजिक्स आपको यहाँ पे chemistry के तो यार इतने मस्त मस्त टीचर्स हैं अस्विनी सर है chemistry के लिए उनको भी आप YouTube पे देखते ही होगे अमेद भाजपेई सर है chemistry के लिए उन्हें भी आप देखते होगे there are so many awesome people सारे वीडियोस आप तीन महिने में डाउनलोड कर लो मेरे जितने पुराने वीडियो है वो भी डाउनलोड कर लो जो आने वाले हैं वो भी और तीन महिनत में तो आप मेरे से नजाने कितने life classes कर सकते हो अगर आपके पास देखो मैं बोल रहा हूँ मैंने कोई अगर आप effort कर सकते हो बहुत कमफीस है तो यार instead of wasting the time आप जोइन करो और अगर नहीं कर सकते हो कोई बात नहीं है मैं हूँ यहां पर YouTube पर मैं आपको बहुत सारी चीजें सिखाता रहूँगा कोई बात नहीं चलिए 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 स्टुमेंट्स आप चलते हैं next question अब चलते हैं next question की तरफ यह रहा on the screen चलो come on students आग लगा दो come on students आग लगा दो sir sir okay come on come on अब देख लो न website पर देख लो fees आपको पता चल जागा मेरे ख्याल से I am waiting for your answers I am waiting for your answers a O blood group child बहुत easy question है A O blood group child cannot have parents of the blood groups cannot have the parents of the blood groups come on इसमें गलती नहीं कर सकते यार इसमें गलती नहीं कर सकते Okay very good very good students ध्यान दीजिए O blood group child का मतलब क्या है आपके पास I O I O genotype होना चाहिए Your genotype should be I O I O अब एक I O पक्का आया होगा father से एक I O आया होगा father से और एक I O आया होगा mother से Just try to think like this तो इसका क्या मतलब है कि father के पास एक I O तो होना चाहिए Mother के पास भी कम से कम एक I O होना चाहिए और उसके बगल में कुछ भी लगा दो सब चलेगा उसके बगल में कुछ भी लगा दो सब चलेगा तो यहाँ पर अगर कोई भी parent AB हो गया तो AB का genotype क्या होता यार I A I B तो यार आपके पास तो I O है ही नहीं तो आप कैसे O of spring produce कर सकते हैं तो जहाँ तुमने AB देखा that is going to be the answer for this question तो almost सारे लोगों ने इसका answer सही दिया है तो कुछ लोगों का नाम देख लेते हैं इस बार last ही नाम देख लेते हैं लक्ष गुपता, very good लक्ष गुपता, सिवानी सिंग, राजपोत, मनीश, पायल, प्रिया, आलोकराज, सुरुती, अभै, प्रेमी, पुर्णीमा, ओके, ओके, नाइस टू सी, आलोकराज, विस्नु बैरुआ, गौरा, पायल, ओके और भी सारे लोगों का नाम लेंगे, in the next question, चलो, time भी खतम होने वाला है, बस 2-3 मिनिट बाकी है, यह रहा next question on the screen, चलो, यह एक theoretical question है, direct NCRT से उठाकर मैं लाया हूँ, सर मैंने पहले बोला, okay थिप्ती कुमारी, that's a great performance by you, okay चलो, जल्दी से इस question का answer बताओ, जल्दी से इस button नहीं दबाया है न, यार, पक्का पाप लगेगा, मैं सची बता रहा हूँ, आज के आज पाप लगने वाला है, तो इसे लिए जल्दी से like button दबा दो, यार, okay, who gave the first evidence of X body, now known as X chromosome, come on, this is a direct question, this is a direct question from the, okay, okay, and the answer for this question is hacking, answer for this question for hacking, अगर आपने इसका सही answer नहीं दिया है, तो इसका मतलब है, कि आप NCRT बिल्कुल नहीं पढ़ रहे हैं, NCRT को line by line पढ़ना है, and almost each and every student has given the correct answer, तो इसे लिए यार, इस बार नाम लेने की कोई जरुवत नहीं है, या देखिए student, जिन लोगों को मेरे classes के बारे में नहीं पता चल पा रहा है, कि sir class कब start होता है, तो telegram channel को join करे, टेलिग्राम चैनल का नाम है, City of Biology, इस telegram channel को join करे, मैं ज्यादा कुछ यहां नहीं बताता, मैं यहां पे बस आपको अपने class के timings बताता रहता हूं, तो इस telegram channel को join कर ले, और फालतों में इधर उधर time बरबाद ना करे, चलिए student, ये रहा, next question, ये रहा, next question on the screen, पलामू से है, कौन है भाई पलामू से, यार, who is there, who is from पलामू here, that's a great place to know, okay, चलिए, चलिए, अब ये रहा, next question, अब बताओ, इस question का answer बताओ, two linked genes, two linked genes, A and B, two linked genes, A and B, so, 40% recombination, दो linked genes है, 40% recombination, so, करते है, the individual dihybrid, capital A, small A, capital B, small B, cell, so, gametes, okay, come on, come on students, tell me, tell me student, okay, okay, very good, जिन लोगों को ये question बनाना आता है, मैंने बहुत प्यार से आपको सिखाया था, जिने नहीं आता है, वो लोग थोड़ा सा क्लास में ध्यान दे, मैं बता देता हूं, देखो, सबसे पहला चीज, अगर कोई भी individual, capital A, small A, capital B, small B है, तो ये चार तरह के gametes तो पक्का बनाएगा, तो माल लीजिए, बनाने दीजिए इसे, एक है तुम्हारा capital A, capital B, एक है तुम्हारा capital A, small B, एक है तुम्हारा small A, capital B, और एक है small A, small B, ठीक है, अब तुमको देखना है, कि linkage किसके बीच में है, तो question में बोला है, small A, small B, linked है, और इनके बीच में 40% recombination है, तो अगर linked है, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है, देखो यहां पे, कि capital A and capital B are on the same chromosome, and small A and small B are on the same chromosome, यह भी देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि नहीं तो answer change हो सकता है, that is called a cis arrangement and a trans arrangement, यहां पे question में बता दिया, कि linkage किसके बीच में है, A और small B के बीच में है, तो इसका मतलब है, कि question बोचा है, cis arrangement के बारे में, आप student, यह जो capital A और capital B है, यह तो parental type है, यह जो small A और small B है, यह भी तो parental type है, तो यह gamut parental type का है, और यह gamut भी parental type का है, recombinant कौन है, यह recombinant है, और यह भी recombinant है, अब question में बोला है 40% recombination तो total recombination 40% है इसका मतलब है कि ये होना चाहिए 20% और ये होना चाहिए 20% क्योंकि total 40% है ना यार तो उसको बांटना पड़ेगा 2020 में अब कितना बच गया? अब बच गया तुम्हारा 60 तो भई ये होगा तुम्हारा 30% और ये होगा तुम्हारा 30% तो इसका answer हो जाएगा दो number this is going to be the answer for this question अगर आपने इन questions का answer सही दिया है तो student this is going to be an excellent one ओके student ओके पूरा पगला गया है मैडम अरे मैडम मैसे ना करे प्रेमी पुर्णीमा ओके ओके नाइस हरियों टाओर के पास अरे यार क्या हो गया comment section comment section में तो यार वैसे ऐसे comments आ रहे हैं ओके ये question आप पहले भी बताए थे हाँ प्रेमी पुर्णीमा बताना पड़ता है तो students ये थे आज के top 10 questions अब आपकी बारी है कि comment section में अपने अपने score को share करे comment section में अपने अपने score को share करे और students get ready कि इसी तरह के ये sessions हमेशा चलते रहेंगे आप मेरे टेलिग्राम चैनल पे मेरे साथ जुड़े रहिए और अगर आपको मेरे से पूरा biology पढ़ना है अभी के अभी मैं बोल रहा हूँ कि भाई plus का subscription अभी के अभी लो तीन महीने का subscription लो तीन महीने का subscription लो और use करो code city of biology आप देखिए कि अगर एक महीने के अंदर में आपके life में change नहीं ला दिया ना तब जाके बोलिएगा कि sir ने क्या बोला था आपने अपना पैसा बहुत जगवेश्ट किया होगा एक बार on academy plus पे आके मेरे classes को attend करो you will never and never regret चलिए students इसी के साथ आज के class को यहां पे end करते हैं thank you students it was a awesome session and thank you for watching the video आप लोग रोज इस तरह से मेरे साथ जुड़ते हो बहुत मजारता है good night good night from my side you people are awesome students okay thank you